हाय फ्रेंड्स, आज बनाएंगे पान फ्लेवर का popsicle एकदम इजी तरीके से कि हर कोई आसानी से बना लेगा, वो भी टॉफ़ी से। पान फ्लेवर का कुल्फ़ी तो हम लोग अक्सर बनाते हैं और खाते हैं, जिसका टेस्ट हर किसी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो बस उसी तरह है ये आइसक्रीम। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर बनाते हैं। पान फ्लेवर का आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा पान फ्लेवर का टॉफ़ी। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है, कोई भी स्टोर में आप मांगेंगे तो वो दे देगा। सिर्फ आपको पान फ्लेवर का ही टॉफ़ी लेना है। मैं यहाँ पे पंद्रह पीस टॉफ़ी ली हूँ। अब हमने सारे टॉफ़ी को रैपर से निकाल लिया है। अब इसे हमें पाउडर बनाना है, कूटना है। अब कूटेंगे किस तरह से, मिक्सी का जार का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, उसे जार आपका ख़राब हो जाएगा। अब हमें लेना है ये कूटने वाला, जिसमें हम लोग अदरक लहसुन मिर्ची कूटते हैं ना, बस वो। अब कूट कूट के हमें चूरा बना लेना है। अब देखिए इस तरह से हमें कूटना है, इस तरह से। फ्रेंड्स, अभी हमने आधा ही टॉफ़ी को क्रश किया है क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहती हूँ टॉफ़ी के अंदर बहुत सारे मसाले रहते हैं डले हुए, जो पान में डले होते हैं ना, वो होते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने टॉफ़ी को क्रश कर लिया है। कुछ बड़े-बड़े पीसेस भी दिख रहे हैं तो वो पानी में डाल के हमें घोलना है, तो आसानी से पानी में घुल जाएगा। अब इस टॉफ़ी के क्रश को एक बड़े बर्तन में पलट लेंगे। अब मैं पलट रही हूँ, आप देख सकते हैं कि इसमें कितने सारे मसाले दिख रहे हैं। सौंफ है, गुलकंद है। इस टॉफ़ी का फ्लेवर एकदम पान वाला रहता है, जो पान में सारा मसाला रहता है ना, बस वही। तो आप सोच सकते हैं कि इसका आइसक्रीम कितना ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब देखिए हमने सारे को पलट लिया है। अब इसमें हम दो कप पानी डालेंगे, बस दो ही कप डालना है। दो कप में आपका चार पीस आइसक्रीम बन के रेडी होगा। यदि आप पानी ज़्यादा डालेंगे तो आपको मात्रा बढ़ानी पड़ेगी टॉफ़ी की। अब इसे हम घोल लेंगे। अब ये टॉफ़ी पानी में पूरा घुल गया है। अब इसमें हम डाल देंगे मीठा के लिए दो चम्मच शक्कर। टॉफ़ी में तो शक्कर रहता है, लेकिन वो पानी डालने के बाद कम हो जाता है और आइसक्रीम जमने के बाद और भी ज़्यादा कम हो जाता है। यदि आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप तीन चम्मच भी डाल सकते हैं। अब चीनी को घोल लेना है हमें। चीनी घुल गया है, आइसक्रीम का मिक्सचर ये रेडी हो गया। अब एक बार टेस्ट कर लें कि शक्कर ठीक है कि नहीं, उसके बाद इसे आप जमा लें मोल्ड में। अब ये रेडी हो गया, अब इसे हम जमाएंगे। आइसक्रीम जमाने के लिए मैं यहाँ पे पेपर कप का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो मोल्ड का यूज़ कर सकते हैं या छोटे साइज़ का ग्लास भी। अब देखिए मैं यहाँ पे चार पीस कप ली हूँ। अब एक एक करके सारे कप में मिक्सचर को डाल देना है। थोड़ा सावधानी से डालें क्योंकि कप पलटने का ज़्यादा डर रहता है। मैं यहाँ पे एक कप में ट्रांसफ़र कर ली हूँ मिक्सचर को, उसके बाद पलट रही हूँ। Paan ice cream का टेस्ट इतना ज़्यादा बढ़िया लगता है कि घर बैठे ही आपका पान का स्वाद आ जाएगा। बस सिर्फ आप फ्रीज़ में एनी टाइम इसे जमा के आप रख लेंगे ना, तो एक खाएंगे तो मन नहीं भरेगा, कम से कम दो खाना पड़ेगा। अब इस तरह से आइस स्टिक लेंगे और इस तरह से डाल देंगे सारे कप में।
अब ये रेडी हो गया। अब इसे हम डीप फ्रीज कर लेंगे पाँच से छः घंटे के लिए या ओवरनाइट के लिए। अभी पाँच से छः घंटे हो गया, आइसक्रीम जम गया है। अब इसे हम डिमोल्ड कर लेते हैं। इस आइसक्रीम को डिमोल्ड करने का तरीका इतना आसान है कि बस इस तरह से आप नाइफ से थोड़ा सा ऊपर कट कर लें और आइसक्रीम को आसानी से निकाल सकते हैं। पेपर कप में जमाने से ये बहुत ज़्यादा फ़ायदे वाला चीज़ होता है। अब देखिए मज़ेदार आइसक्रीम बन के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं लुक कितना बढ़िया आया है, नीचे पूरा मसाला है और एकदम ऊपर पान का स्वाद। तो फ्रेंड्स आप जाइए और पान फ्लेवर की आइसक्रीम बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि ये कैसा बना आपका आइसक्रीम। तो फ्रेंड्स है ना एकदम इजी बनाना, हर कोई आसानी से बना लेगा ना। फ्रेंड्स अगर ये आज की आइसक्रीम की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।